हेलो दोस्तों, a very good morning to all of you. स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Rohini classes में। तो सुबह हो चुकी है और अब बारी आती है शिक्षा जगत से जुड़ी हुई खबरों को देखने की। तो आइए बिना किसी देरी के देखते हैं हम कि आज के न्यूज़पेपर्स में क्या-क्या इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, लोक सेवा आयोग से जुड़ी हुई कुछ खबरें हैं। तो आयोग की कार्यप्रणाली होगी भ्रष्टाचार मुक्त। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की बदलती कार्यप्रणाली से हर किसी में उम्मीद की नई किरण दिखाई देने लगी है। यह बदलाव डॉक्टर प्रभात कुमार के अध्यक्ष बनने के बाद आया है। डॉक्टर प्रभात ने हर सप्ताह बुधवार के दिन आमजन व प्रतियोगी छात्रों से मिलने के लिए निर्धारित किया है। आयोग की गतिविधियों में भ्रष्टाचार का आरोप लगाकर आंदोलनरत रहे छात्रों समेत किसी में जो है आयोग की कार्यप्रणाली में पारदर्शिता आने की आशा जगी है। तो दूसरी खबर भी जो है वो आयोग से ही है, एलटी ग्रेड के रिजल्ट पर संकट। तो एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा में पेपर लीक मामले में हाईकोर्ट की ओर से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग याचिका खारिज किए जाने के बाद अब भर्ती परीक्षा के रिजल्ट पर भी संकट मंडराने लगा है। आयोग की याचिका खारिज होने के बाद एसटीएफ अब अपनी जाँच को तेजी से आगे बढ़ा सकती है और आयोग को भी अब परीक्षा से संबंधित दस्तावेज एसटीएफ को सौंपने होंगे। ऐसे में एसटीएफ अपना शिकंजा तेजी से कस सकती है और इसका असर एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के उन विषयों के रिजल्ट पर पड़ सकता है जो विवाद सामने आने के बाद रोक दिए गए थे। इसके अलावा जिन विषयों का रिजल्ट जारी किया गया था उनमें चयनितों के अभिलेख का सत्यापन कार्यक्रम भी स्थगित कर दिया गया था। तो अगली खबर है सीटेट से रिलेटेड कि जिले में सतहत्तर केंद्रों पर होगी सीटीईटी। तो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की ओर से केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 7 जुलाई को जिले के 77 केंद्रों पर जो होगी और परीक्षा में दो परीक्षा जो है दो पालियों में अलग-अलग होती है, हमेशा से होती आई है और इसमें कुल मिलाकर एक लाख से अधिक परीक्षार्थी शामिल होंगे। तो देखिए क्या-क्या आपको अपने साथ ले जाना है, एक बार ज़रूर देख लें। तो प्रवेश पत्र के साथ फ़ोटो आईडी, कलर फ़ोटो लेकर आएँ। तो सीबीएसई के क्षेत्रीय अधिकारी श्वेता अरोरा ने बताया कि परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र पर प्रवेश पत्र लेकर जरूर आएँ। अपने साथ एक कलर पासपोर्ट साइज फ़ोटो और एक फ़ोटो आईडी भी अनिवार्य रूप से लाना होगा। तो अगली खबर ये है कि एलोपैथिक चिकित्सा अधिकारी के लिए साक्षात्कार 18 जुलाई से होंगे। तो प्रदेश की सितंबर तक दो हज़ार तीन सौ चौवन एलोपैथिक चिकित्सा अधिकारी मिल जाएँगे और इन पदों पर सीधी भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने इंटरव्यू का कार्यक्रम शुक्रवार को जारी कर दिया गया है और इंटरव्यू 18 जुलाई से शुरू होगा। 5 सितंबर तक विभिन्न तिथियों में आयोजित किया जाएगा। माना जा रहा है कि इंटरव्यू समाप्त होने के बाद सितंबर में ही आयोग अंतिम चयन के परिणाम जारी कर देगा। और प्रांतीय चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवा संवर्ग उत्तर प्रदेश के तहत एलोपैथिक चिकित्सा अधिकारी के जिन दो हज़ार तीन पदों की भर्ती होनी है। उसमें ग्यारह सौ अठहत्तर पद अनारक्षित, छः सौ पैंतीस पद अन्य पिछड़ा वर्ग, चार सौ चौरानवे पद अनुसूचित जाति एवं सैंतालीस पद अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं। तो देखिए, डेंटल सर्जन की जो स्क्रीनिंग हुई थी, उसकी जो है उत्तर कुंजी जारी हो चुकी है। तो यूपीपीएससी ने शुक्रवार को डेंटल सर्जन स्क्रीनिंग परीक्षा 2018 की उत्तर कुंजी आयोग की वेबसाइट पर जारी कर दी है। उत्तर कुंजी 10 जुलाई तक वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगी। अभ्यर्थी से अनंतरिम जो है उत्तर कुंजी पर 11 जुलाई को शाम पाँच बजे तक आपत्तियाँ मांगी गई हैं। आपत्तियों के निस्तारण के बाद अंतिम उत्तर कुंजी जारी की जाएगी। हालाँकि अनंतिम उत्तर कुंजी में किसी प्रकार का फेरबदल नहीं हुआ है। अगली खबर है उन बच्चों के लिए जो टीईटी का इंतज़ार कर रहे थे बहुत दिनों से, तो उनके लिए बहुत बड़ी खबर है कि सितंबर में टीईटी 2019 और 20 लाख आवेदन का अनुमान। तो 2019 की शिक्षक पात्रता परीक्षा सितंबर में कराने की तैयारी है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय एलनगंज इसके प्रस्ताव तैयार कर रहा है, जो इसी महीने शासन की अनुमति के लिए भेजा जाएगा। इस साल भी 20 लाख के आसपास आवेदन की संभावनाएँ जताई जा रही हैं। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने पिछले साल जून में बीएड को प्राथमिक स्तर की कक्षाओं में पढ़ाने के लिए मान्य किया था। उसके बाद से आवेदकों की संख्या में इजाफा हुआ है। 18 नवंबर 2018 को आयोजित टीईटी के लिए तकरीबन 22 लाख अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन किया था। तो देखिए, संभावना क्या है कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय इसी माह भेजेगा प्रस्ताव। पिछले साल 22 लाख अभ्यर्थियों ने किया था आवेदन। प्राथमिक स्कूलों के लिए बीएड मान्य होने से बढ़े आवेदक और टीईटी में इस बार भी नहीं रहेगी निगेटिव मार्किंग। तो शिक्षक पात्रता परीक्षा में इस बार भी निगेटिव मार्किंग नहीं होने के कारण अभ्यर्थी उन प्रश्नों का जवाब दे सकते हैं जिनके उत्तर को लेकर बहुत आश्वस्त नहीं है। ढाई घंटे की परीक्षा में 150 प्रश्न के उत्तर देने हैं और प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा। आप सभी जानते हैं कि डेढ़ सौ प्रश्न होते हैं उसमें और परिषदीय विद्यालयों का पाठ्यक्रम तैयार है तो टीईटी पास होने में कठिनाई नहीं होगी। तो अगली खबर है असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती से रिलेटेड कि 200 रिक्त पदों की समाप्ति का खतरा। तो उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग की असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की प्रतीक्षा सूची में शामिल अभ्यर्थियों ने रिक्त पदों पर चयनित करने की मांग की है। इस मांग को लेकर अभ्यर्थियों ने शुक्रवार को उच्च शिक्षा निदेशालय के सामने प्रदर्शन किया और अभ्यर्थियों का कहना है कि कार्यवाहक निदेशक डॉक्टर सी डी पी शाही ने जो है मुलाकात की और 15 जुलाई तक काउंसलिंग की तिथि घोषित करने का आश्वासन दिया है। उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ने विज्ञापन संख्या छियालीस के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर के सोलह पदों पर चयन किया है और चयनित अभ्यर्थियों की सूची उच्च शिक्षा निदेशालय को भेजी गई थी। विषयवार चयनित अभ्यर्थियों के साथ ही प्रतीक्षा सूची भी निदेशालय को दी गई है थी और चयनित अभ्यर्थियों को कॉलेज आवंटित तक नियुक्ति पत्र निदेशालय के स्तर पर जारी किया जाता है। तो पदों के समाप्त होने का खतरा। उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग की नियमावली में व्यवस्था है कि प्रतीक्षा सूची तभी तक मान्य हो, होती थी है जो जब तक अगली चयन प्रक्रिया ना हो। इसके बाद प्रतीक्षा सूची और पद जो है वो समाप्त हो जाता है। और इस समय उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग विज्ञापन संख्या सैंतालीस के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर चयन की प्रक्रिया चल रही है। लिखित परीक्षा का परिणाम घोषित हो चुका है और जुलाई के दूसरे सप्ताह से इंटरव्यू शुरू होने वाले हैं और अंतिम परिणाम घोषित होने के बाद प्रतीक्षा सूची स्वतः ही समाप्त हो जाएगी और प्रतीक्षा सूची में शामिल अभ्यर्थियों को विज्ञापन संख्या छियालीस के अंतर्गत जो है रिक्त पदों के समाप्त होने का खतरा नजर आ रहा है, इसलिए वे निदेशालय में इन पदों पर चयन प्रक्रिया शुरू कराने का दबाव डाल रहे हैं। तो अगली खबर है एसएससी से सिपाही भर्ती के अंक जारी। तो कर्मचारी चयन आयोग ने केंद्रीय बलों में सिपाही भर्ती परीक्षा 2018 के अंक घोषित कर दिए हैं। कांस्टेबल जीडी, सीएपीएफएस और एस एफ जो है एसएसएफ, एनआईए और राइफलमैन जीडी के लिए हुई परीक्षा के अंक घोषित किया गया है। वेबसाइट ssc.nic.in पर जो है अपने व्यक्तिगत अंकों की जांच कर सकते हैं, साथ ही उसका प्रिंट भी ले सकते हैं। इसके लिए एक माह पाँच जुलाई से चार अगस्त तक समय दिया गया है। प्राइमरी अध्यापकों के मनमाने समायोजन से हाईकोर्ट नाराज़। तो प्राइमरी विद्यालयों के अध्यापकों का समायोजन संबंधी शासनादेश रद्द होने के बावजूद मनमाने तरीके से शिक्षकों के समायोजित करने पर हाईकोर्ट कड़ी नाराजगी जताई है। इसे अदालत ने आदेश की अवमानना मानते हुए बेसिक शिक्षा अधिकारी भदोही से पूछा है कि क्या याची का समायोजन 20 जुलाई 2018 के शासनादेश से किया गया था या नहीं, जिसे हाईकोर्ट ने 18 दिसंबर 2018 को रद्द कर दिया है। कोर्ट ने पूछा कि कोर्ट के आदेश का पालन क्यों नहीं किया गया, जो कि प्रथम दृष्टया आपराधिक अवमानना प्रतीत होता है। याचिका की सुनवाई 12 जुलाई को होगी। पांडे सुनील कुमार और प्रभुनाथ की याचिका पर यह आदेश न्यायमूर्ति नीरज तिवारी ने दिया है। याची के अधिवक्ता का कहना है कि राज्य सरकार की समायोजन नीति को हाईकोर्ट ने रद्द कर दिया है और इसके बाद समायोजन वापस ले लिए गए, किंतु भदोही के बीएसए ने सिर्फ उन्हीं लोगों का समायोजन वापस लिया जिन्होंने याचिका दाखिल की थी, जबकि कोर्ट ने शासनादेश ही रद्द कर दिया था। शासनादेश के तहत याची सहायक अध्यापक के समायोजन पूर्व माध्यमिक विद्यालय काशीदहा ज्ञानपुर भदोही से पूर्व माध्यमिक विद्यालय जीयनपुर ज्ञानपुर भदोही में किया गया। शासनादेश रद्द होने के बाद उसे वापस होना चाहिए, किंतु बीएसए कोर्ट आदेश के पालन नहीं कर रहे हैं। तो ये थी आज की प्रमुख खबरें और कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। मेरे वीडियोस को शेयर करिए, लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.